दोस्तों, जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उनको बहुत सारी बीमारी और समस्याएँ लगी रहती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Taxim O dry syrup के बारे में। जानेंगे ये Taxim O dry syrup किस काम आता है, बच्चों के लिए ये MEDICINE किस लिए दी जाती है और डॉक्टर कब कब इस MEDICINE को प्रेस्क्राइब करते हैं। तो गाइस, आज की वीडियो में हम यही जानकारी लेंगे, इसी के बारे में जानेंगे। साथ ही ये MEDICINE नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए किस तरह से फ़ायदे करती है, तो ये बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। मेरे साथ वीडियो में लगातार बने रहिए और अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबा लीजिए ताकि आपको ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो समय-समय पर मिलते रहें और आप नई-नई जानकारी से अपडेट रहें। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, Taxim O dry syrup एक antibiotic medicine है जो कि सिफेलोस्पोरिन ग्रुप से बिलोंग करती है। इसके अंदर cefixime MEDICINE पाई जाती है, यानी cefixime MEDICINE होती है जो कि ओरल सस्पेंशन की फॉर्म में होती है, यानी इसको सस्पेंशन की फॉर्म में तैयार किया जाता है, लिक्विड की फॉर्म में इसको तैयार करते हैं ताकि बच्चे इसको आसानी से पी सकें। और गाइस, इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग ये बनाई जाती है। Taxim o इसका ब्रांड नेम है, dry syrup है गाइस। ये ये dry syrup है क्योंकि आप यहाँ देख रहे हैं इस बॉटल के अंदर ये जो सिरप है वो ड्राई पाउडर की फॉर्म में है और साथ ही यहाँ एक स्टिल वाटर का एम्पुल है जिसको यहाँ इसके अंदर मिक्स किया जाएगा। तो इस डिस्टिल वाटर को मिक्स करके इस ड्राई पाउडर को एक ओरल सस्पेंशन की फॉर्म में तैयार किया जाएगा ताकि ये बच्चों को आसानी से MEDICINE दी जा सके। तो गाइज़, ये एक antibiotic medicine है जो ट्रीटमेंट करती है ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया का, जिसकी वजह से बच्चों को उनके शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन हो जाते हैं तो उनको उपचार करने के लिए यानी उसके ट्रीटमेंट के लिए ये Taxim O dry syrup का यूज़ किया जाता है। दोस्तों, ये बच्चों में एक्यूट ब्रोंकाइटिस इन्फेक्शन हो जाता है या बच्चों का ईयर का इन्फेक्शन हो जाता है यानी कान का इन्फेक्शन हो जाता है, या बच्चों को अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है, जिसमें कि श्वास नली से लेके फेफड़ों तक का इन्फेक्शन अगर बच्चों को हो जाता है और बच्चों को निमोनिया वगैरह हो जाता है तो डॉक्टर के द्वारा ये Taxim O dry syrup prescribe किया जाता है ताकि बच्चों को जल्दी से ठीक किया जा सके। और दोस्तों, साथ ही अगर किसी बच्चे को साइनस की प्रॉब्लम है, लंग का इन्फेक्शन है बच्चों को, यानी फेफड़ों का इन्फेक्शन हो गया है या फेफड़ों में निमोनिया हो गया है, तो इसके लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव MEDICINE है। दोस्तों, अगर बच्चों को यूटीआई या यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन अगर हो गया है तो उसके लिए भी डॉक्टर के द्वारा ये MEDICINE दी जाती है, जिसमें कि ये बच्चों के पेशाब को ठीक करती है, पेशाब अगर जल के आता है उसको ठीक करती है, साथ ही ब्लैडर और यूरेटर के इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। तो इससे क्या होता है, यूटीआई से रिलेटेड जो भी समस्या होती है उसको ट्रीटमेंट करने का दोस्तों ये MEDICINE काम करती है। इसके साथ ही दोस्तों अगर हम बात कर लें तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की वजह से अगर बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, उनको किसी भी बॉडी के पार्ट में इन्फेक्शन हुआ है जिसकी वजह से बच्चों को बुखार आता है, तो उस तरह के फीवर को भी ट्रीटमेंट करने का ये MEDICINE काम करती है। साथ ही एब्डोमिनल इन्फेक्शन हो जाने पर भी काफ़ी लाभदायक MEDICINE है। बच्चों के पेट में अगर किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको भी ये ठीक करती है। तो गाइज़ ये इस MEDICINE के इतने सारे फ़ायदे हैं जो बच्चों के लिए हो जाते हैं। बहुत अच्छी MEDICINE है। cefixime इसका जेनरिक नेम है, यानी अगर ये दवाई आप इसके Taxim o के नाम से नहीं ले पाते हैं, आपको नहीं मिल पाती है, तब आप नॉर्मल इसके generic name cefixime oral suspension IP के नाम से भी ले सकते हैं और साथ ही साथ इसके अलग-अलग ब्रांड नेम मार्केट में आते हैं, उसके साथ भी आप ले सकते हैं। तो गाइस थोड़ा सा इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो ये दवाई का मूल नाम हो जाता है cefixime oral suspension की फॉर्म में इसको तैयार किया जाता है, यानी लिक्विड फॉर्म में बनाते हैं। Taxim o इसका ब्रांड नेम है जो कि dry syrup की फॉर्म में गाइस आता है, आप यहाँ देख सकते हैं। ये आता है स्ट्रिल वाटर के साथ में, जिसको रिकॉन्स्टिट्यूशन किया जाता है, यानी इस स्ट्रिल वाटर को इस ड्राई पाउडर के अंदर मिक्स करके इसको बनाया जाता है। दोस्तों बनाने का तरीका ये है कि यहाँ तक इस MEDICINE में एक निशान होता है, इस स्ट्रिल वाटर को ओपन करके इसके अंदर मिक्स करके यहाँ तक इसको फिल कर लेना है। इसके बाद इसको अच्छी तरह से सेक करना है, यानी इस बॉटल को हिलाना है। हिलाने के बाद ये कॉन्स्टिट्यूशन तैयार हो जाता है और इस मेज़र कप की मदद से अपने बच्चों को देना है। जितने आपके डॉक्टर बताते हैं उतना इस मेजर कप की मदद से नाप के देना है। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम देखें, अगर आपके डॉक्टर कहते हैं कि आपके बच्चे को दो एम एल MEDICINE देनी है, तब यहाँ लगे हुए दो एम एल के निशान तक आप इसको भर लीजिए और बच्चों को दे दीजिए, तो आसानी से आप इसकी डोज दे सकते हैं। दोस्तों ये जूसी ऑरेंज और लेमन फ्लेवर में MEDICINE आती है ताकि बच्चे इसको आसानी से ले सकें, यानी उनको पीने के समय पे कोई दिक्कत ना हो। बात कर लें अगर इसके स्ट्रेंथ की, तो ये 12 ग्राम पर 30 एम एल की स्ट्रेंथ में MEDICINE आती है। अगर इस कॉन्स्टिट्यूशंस का 30 एम एल तैयार किया जाता है तो इसके अंदर 12 ग्राम MEDICINE दोस्तों होती है। एल्कम लेबोरेटरीज का प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छी MEDICINE है, ये काफ़ी अच्छी MEDICINE बनाते हैं और भी इनके सारे ब्रांड जो है मार्केट में आते हैं। गाइड डायरेक्शन फॉर यूज़ में अगर हम बात करें तो सिंपल इसको ओपन करने के बाद आपको इसके अंदर मिक्स कर लेना है, इसको यहाँ तक फिल करना है और इसको अच्छी तरह से सेक करके MEDICINE को और इसको तैयार कर लेना है और बताई गई डोज जितनी डॉक्टर बताते हैं वो आपको देनी होती है। दोस्तों आपको इस MEDICINE को बनाने के बाद ध्यान रखना है कि इसको पाँच से सात दिन के अंदर यूज़ कर लेना है और जनरली ये पाँच से सात दिन में यूज़ हो भी जाती है। अगर इसके बाद भी ये कॉन्स्टिट्यूशन बचता है तो इसको फिर यूज़ नहीं करना है और पाँच से सात दिन तक जब आप इसको बना लेते हैं तो उस समय इसको फ्रिज में नॉर्मल टेम्परेचर पर आपको रखना है। धूल धूप मॉइस्चर से इसको बचाना है, हीट से बचाना है, सनलाइट से बचाना है। तो इन सभी चीज़ों का दोस्तों आपको ध्यान रखना है। और साथ ही आप इस तरह की MEDICINE जब मेडिकल स्टोर से ख़रीदते हैं तो इसका मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट चेक कर लिया करें, साथ ही इसका एमआरपी भी देख लिया करें ताकि आपको सही MEDICINE मिल सके, आप कोई ख़राब MEDICINE लेकर ना आए। गाइस, इसका जो एमआरपी है वो फोर्टी एट रुपीज़ है, लगभग अड़तालीस रुपये में ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। और दोस्तों समय और एरिया के हिसाब से ये जो एमआरपी होता है वो बदलता रहता है टाइम टाइम पर, तो जब भी आप MEDICINE खरीदते हैं इसको चेक कर लिया करें। गाइस, अब हम जान लेते हैं इस MEDICINE के क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट बच्चों में आ सकते हैं, यानी वो कौन-कौन से लक्षण हैं जो बच्चों में आ सकते हैं जो कि नहीं आने चाहिए। तो हो सकता है इस MEDICINE को लेने के बाद बच्चों में पेट का दर्द हो सकता है, उनको एलर्जिक रिएक्शन आ सकते हैं अगर कोई बच्चा इस तरह की MEDICINE से एलर्जिक है। साथ ही उनको दस्त लग सकते हैं, नोजिया वॉमिटिंग की समस्या हो सकती है और उनका जो पेट है वो अपसेट हो सकता है। तो गाइज़ ये कुछ अनवांटेड साइड इफ़ेक्ट हैं जो बच्चों में आ सकते हैं। अगर ऐसा कुछ बच्चों में होता है, आपको दिखता है, तो तुरंत MEDICINE को रोक दें, इसको डिसकंटिन्यू करें और अपने डॉक्टर से सलाह करें और उनकी सलाह से ही फर्दर ट्रीटमेंट लें। तो गाइज़ ये साइड इफ़ेक्ट हो गए इसके। बात कर लें इसके प्रिकॉशंस की, तो इस तरह का अगर आप Taxim O syrup बच्चों को देते हैं तो इनका अगर कोई और किसी समस्या का, कोई बीमारी का दवाई चल रहा है तो डॉक्टर को पहले बता दें ताकि डॉक्टर उसको सही से डोज को दे सकें और उसके अकॉर्डिंग दवाई को प्रेस्क्राइब कर सकें। दोस्तों डोज की अगर हम बात कर लें तो डोज हमेशा आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार होती है। सामान्य तौर पर अगर हम बात करें तो इसकी जो डोज होती है वो बच्चे की बॉडी वेट, एज और बीमारी की कंडीशन के हिसाब से दी जाती है। दोस्तों इसकी जो डोज है वो पाँच से सात दिन तक दे सकते हैं, तो पाँच से सात दिन तक नॉर्मल दी जाती है। अगर इसके बाद भी ज़रूरत होती है तो डॉक्टर अपने अकॉर्डिंग इसको दे सकते हैं। तो गाइज़ ये इस तरह से इस MEDICINE की जानकारी हो जाती है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जो जानकारी आपको दी है वो पसंद आई होगी। वीडियो में आपने कुछ ना कुछ नया सीखा होगा। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबा लें ताकि आपको ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो समय-समय पर मिलते रहें और आप नई-नई जानकारी से दोस्तों अपडेट रहें। तो गाइज़ आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। तब तक देखते रहिए आपका अपना YouTube channel unique medicine. Safe रहिए, अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thanks for watching this video.